अरे यार जिम के लिए स्रफ आदा गंटा रहा गया शिट एक काम करता हूं जितने भी बंदे कॉंटक्ट में हैं मेरे हैं पीने के लिए फोन करते हैं मुझे जीना अराम कर रखा बोडी बनाने नहीं देंगे सबसे पहले इसको ब्लॉक करता हूं मैं सबस्क्तारिक सबस्क्राइब यार मैं प्लीज जाने दे अर्जम जाना है आज आज एक बहुता है तो आज आज पी नेते हैं पर लास्ट होगी आज के बिल्कुल लास्ट चल ठीक है जिम तेलेगा कल से मेरे साथ में पक्का ना चल आज एक बियर हो जाती है फिर सब्सक्राइब जिम जाने के सूच अज तो तू पंविल गया है हाँ जैसे लोग फिटनस रहने ने दोंगे ld bol स्यशन खोड़ा कया टाइब रि psychedel को लगड़े विए ईसलोगों गा Scott ज़से है। यार मिल गये हैं। औरारे अज दी देले में ढ़िवेद है। ये आखरी पाटी है। जाल talks? ढ़िए निजम चलेगा तो एसथ साहाओ। को जाएगा दीछकेहेंगे थेकता हैं। तो आपने वीडियो देख लिया होगा आपको बहुत एंटेटेनिंग लगा होगा क्योंकि इस तरीके के आपके दोस्त होते हैं जो कि आपको एंकरेज करते हैं दारू पीने के लिए शराप पीने के लिए अगर आपका फिटनस का गोल है तो वो उनसे आप बढ़का देंगे आपको तो आप एक ऐसा पाटना चूस कीजिए जो आपको फिटनस की तरफ धकेले और फिटनस के लिए मॉटिवेट करें तो मेरा जस्ति ये वीडियो गनाने का मकसद ये था क कि आप ऐसा पंड्र légष ना आप पढ़ना चूस करें कि आपको आज बोले कि आज दारू पिले और कल से स्टार्ट करेंगे तो आगे आप वीडियो देखें आपको बहुत आने का सपना चोड़ देंगे या फिर शराप पिना चोड़ देंगे तो यह वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है प्लीज इसे एंड तक जरूर देखेगा और दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं करा तो दोस्तों आपसे रिक्वेस क्या मिल का होता है तो उसके अंदर आप 100-500 कैलरी अपनी बॉड़ी के अंदर ले रहे हैं तो दोस्तों अगर आप बहुत ही जादा ड्रिंग कंज्यूम करते हैं बहुत जादा पैक पी रहे हैं लगातार एक दो तीन चार पांच छे पी जा रहे हैं तो दोस्तों उससे क्य क्या होता है कि जो हमारी क्रैब साइकल होती है वह एफेक्ट होती है अब आप पूछेंगे क्रैब साइकल क्या है दोस्तों क्रैब साइकल का काम यह होता है जो हमारी बॉड़ी के अंदर स्टोर्ड काब्स हैं और जो फैट है उनको एटीपी में कनवर्ट करके एनरजी के to burn करने का कर्ते है लेकिन दोस्तों जब हम ज्यादा alcohol consume करते हैं तो उसे क्या होता है कि हमारी body दो समझ में नहीं आता और हमारी Body digestion में लग जाती है और जा प्राइट का जो प्रॉसेज़ using कर ने करने में लग जाती है और जो उसका P. công मुंन जाये कि कभी अपना fat कम कर सकते हैं अपना ard कर सकते हैं तो उन लोगों को अगर जिन लोगों को फैर करना रहना एंपना आज से शराव का 2015 परसेंड टायों अपों आपको बहुत ही जादा है ता रहता है जिसक attachalках कर पाते हैं और दोस्तो साथ साथ में यह होता है कि आपका जो protein synthesis होगा वो 20-25% तक drop हो जाएगा तो इसका मतलब है जो आपके cells होते हैं, body के cells होते हैं वो dehydrated रहते हैं तो आपकी body को यह नहीं समझ में आता कि वो muscle building करें या muscle recovery करें और दोस्तो अगला point है कि जो लोग जादा शिराब का सेवन करते हैं उनका testosterone level बहुत ही जादा down हो जाता है यानि कि उनका testosterone level normal से 30% तक down आ जाता है अगर वो इस चीज़ को continue रखते हैं तो उनका test level बहुत ही down चला जाता है और उसके साथ-साथ जो male boobs की problem है उनको वो भी साथ-साथ उनको male boobs की problem हो जाती है और उनका test convert हो जाता है estrogen के अंदर जो की एक female hormone है तो chest और gyno जैसी problem भी आपको हो सकती है तो यह बहुत ही major problem है आपने देखा होगा जो लोग बहुत ही ज़्यादा शराब करते हैं या फिर वो everyday consume कर रहे हैं तो उनका आपने देखा होगा कि इनकी body के अंदर बहुत जादा fat होगा और उनकी t-shirt का भी उतरवा के देखेंगे तो आप तो जो उनकी chest है वो एक female shape में आपको नजर आएगी तो यह बहुत ही बड़ा इसका side effect है और दोस्तों जो लोग asteroid use करते हैं उनके लिए तो यह जहर का काम करता है यानि कि aromatization की उनको problem रहती है पहले से ही उनका test estrogen में convert होने की दिक्कत रहती है और वो alcohol करते हैं तो उनका यह risk और ज़्यादा बढ़ जाता है तो जो लोग asteroid style पे हैं उनको तो यह बिल्कुल यूज कुछ नहीं करना चाहिए यानि को कि प्रॉब्लम और ज्यादा हो सकती है उनको गाइनों की प्रॉब्लम हो सकती है तो वह इसको बिल्कुल अवाइड करें और दोस्तों इसके साथ साथ एक study में यह भी पाया गया है जो लोग regular drink करते हैं उनका IGF insulin growth factor यानि कि 45% तक डाउन ह हो जाता है यानि कि बहुत ही बड़ा factor है 45% तक आपका IGF level drop हो जाता है तो यह कितनी बड़ी बात है और दोस्तों मैं तो आपको एक सला दूंगा कि आप लोग मैं कितना भी समझा लो और कोई किसी को भी समझा लो वह किसी को कितना भी समझा लो नहीं मानेगा क्योंकि उसक आप से तरही के से किस ठीके से आप इस चीज को इंज्ट्वटी कर सकते हैं साथ में आप अपनी मुस्ट्री ना चाहूंगा अगर आप ड्रिंग करते हैं तो आप जादा से जादा water का कंज्यूम करें यानि कि जादा जादा पानी पिएंगे आपके cells dehydrated रहेंगे और आपक शराब पीने जा रहे हैं तो उससे पहले प्रोटीन कंजूम ना करें यानि यह प्रोटीन शेक ना पिए प्रोटीन वाली चीज ना खाएं उसके बाद में आप ड्रिंक करने के बाद में आप प्रोटीन शेक ले सकते हैं प्रोटीन वाली रिच फूड खा सकते हैं और अगला माइन आपको catabolic stage में जाने से बचाता है आपका muscle loss होने से भी आपको बचाता है और दोस्तों मेरा last and final point है जैसे कि आपने आज ड्रिंक करी है और तो आप अगली दिन morning में उठते हैं तो आपका breakfast heavy होना चाहिए जिसके अंदर protein rich foods होने चाहिए carbs का अच्छा combination होना चाहिए अच्छे fats होने चाहिए good fat होने चाहिए तो आपको एक heavy milk जरूर consume करनी है अगर आप ऐसी meal दूंड रहे हैं तो वो मेरे अपनी वीडियो में suggest करी हुई है तो उसका link में यहां दे दूँआ यहां क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं वो बहुत ही help कर देखी आपको और बहुत ही protein rich foods मैंने उसके अंदर यूज किये हैं तो दोस्तों यह थी आज की information लाइफ में हर चीज इंजॉय करना बहुत जरूरी है शराब हर कोई पीता है ड्रिंक आप करिए वीकेंड पे करिए आप रोज मत कीजिए आप हफते में एक बार अगर आप करते हैं यानि कि आप saturday work out कर रहें जल्दी वरकाउट करके अगर आप पी रहे हैं तो एक limit में पीए यानि कि अगर आप लिकर यूज कर रहे हैं तो आप 90 ml यानि 120 ml से ज्यादा के ऊपर ना जाए और अगर आप beer पी रहे हैं तो वह आप यह रखे कि आपको सिर और जितना ज़्यादा पानी पीएगे आपके लिए उतना ज़्यादा फायदा है, और मैं तो यह कहूंगा, ना ही पीए तो बहुत ही अच्छा है, और अगर पीते हैं, तो जिन लोगों बहुत जाद तलब लगती हो अपते में, एक बार पी सकते हैं, यह सेफ तरीकाई से आ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले आभी नीचे जाए रेडिकल का बटन है उसे दबा दे और उसके साथ में बैल आइकन है उस पर भी दबा के क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो गैस मिलते हैं अगली वीडियो में अब तक के लिए बाइन टेक केर लव यू ओल